आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम अमलतास की चर्चा करेंगे। गोल्डन सावर भी कहते हैं। Cassia fistula caesalpiniaceae कुल का ये प्लांट है। सुंदर इसकी इन्फ्लोरेसेंस जो आप देख पा रहे हैं मित्रों, ऐसा लग रहा है कि जैसे कि कितना गोल्डन सावर इसको इसलिए कहते हैं कि जैसे कि सोना और सोने के चमकदार फूल इस प्रकार से लग रहा है। गोल्डन सावर caesalpiniaceae का प्लांट है। सभी प्लांट पार्ट औषधीय गुणों के लिए उपयोग में आते हैं मित्रों। इसके जो आप पीले फूल देख रहे हैं, पीले फूल का आप गुलकंद बना सकते हैं। गुलकंद कई प्रकार के कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने वाला होता है और लीवर को डिटॉक्सीफाई करने का कार्य करता है और डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करने में सहायक होता है। मित्रों, इसके पत्ते और इसकी छाल आप इनका पेस्ट बनाकर अगर लगाते हैं तो त्वचा संबंधित सभी प्रकार के रोग ठीक हो जाते हैं। वाइट स्पॉट हो गए हों वो भी ठीक हो जाते हैं। आप अच्छे बेनिफिट्स के लिए इसकी पत्र, इसके फूल और इसकी छाल सभी का काढ़ा भी साथ-साथ पी सकते हैं और पत्तों का, छाल का और फूल का पेस्ट बनाकर भी लगा सकते हैं। मित्रों, इसकी पॉड आप देख पा रहे होंगे, जो इसकी डार्क ब्राउन कलर की जो पॉड है, इसके अंदर मीठा पल्प निकलता है। पकने के बाद बहुत मीठा हो जाता है। उस पल्प का आप सेवन करते हैं तो Laxative का तो कार्य करता ही है, ब्लड के प्यूरिफिकेशन का भी कार्य करता है, वात, कफ, पित्त तीनों का समन करने का कार्य करता है। मित्रों, इसका पल्प हम फार्मास्यूटिकल एड के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। आप इसको नेचुरल बाइंडर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्रेन्यूल्स के बाइंडिंग के लिए और अच्छी वटी टैबलेट बनाने के लिए भी उपयोग में ला सकते हैं। ये कॉन्स्टिपेशन भी नहीं करता है और साथ ही साथ जो ट्रेडिशनल हम बाइंडर यूज़ करते हैं अकेशिया, इन सब में कॉन्स्टिपेशन करने का प्रॉपर्टी होता है, जबकि इसके पल्प में ये सब नहीं होता है और ये अच्छा बाइंड भी करते हैं और अच्छी आपकी टैबलेट और वटी तैयार हो जाती है। मित्रों, इसके बीज का उपयोग आप वॉमिटिंग को इंड्यूस करने के लिए, उल्टी को लाकर टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर रिमूव करने के लिए उपयोग में लाते हैं। इसका बीज लिवर डिटॉक्सिफिकेशन का भी कार्य करता है। शरीर में टॉक्सिन्स को निकालने के लिए विशेष उपयोगी है। मित्रों, कई बार हम लोग जितना मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हमारी धीरे-धीरे इम्यूनिटी कम होने के कारण कम हो जाती हैं और लीवर में वो टॉक्सिन्स जम जाते हैं, उनको निकालने के लिए आप इसके बीज का जब उपयोग करते हैं तो वो वॉमिटिंग को इंड्यूस करता है और टॉक्सिन्स को शरीर के बाहर निकालता है। कई बार हैवी मेटल्स के कारण या फूड पॉइजनिंग के कारण भी टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाते हैं, उनको भी निकालने का ये कार्य करता है। इसकी छाल का आप अगर डिकॉक्शन पीते हैं तो पित्त के शमन करते हुए आर्थराइटिस के पेन को भी कम करने का कार्य करता है। इसके जो आपने गुलकंद बनाया था वो कई प्रकार के वात, पित्त, कफ इनसे जुड़ी हुई बीमारियों का आसान उपाय है। इस मौसम में मई जून तक इसके अच्छे फूल रहते हैं। आप इकट्ठा करके दो गुना मिश्री मिलाकर अच्छा गुलकंद तैयार कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए हमसे आप संपर्क भी कर सकते हैं। इसका उपयोग पेट की सभी प्रकार की बीमारियों को ठीक करने का कार्य करता है। अब हम जानें किस प्रकार से हमारे ओरल हाइजीन को बढ़ाने का कार्य करता है। मित्रों, गले में सूजन हो गई हो, गांठें बन गई हों, बोलने में प्रॉब्लम आ रही हो, या फिर बोलते समय आपको तुतलाने की समस्या हो और आपकी आवाज़ साफ़ ना होती हो, या फिर किसी एक्सीडेंट के बाद आपका कंठ अवरुद्ध हो गया हो और जिसके कारण आपकी आवाज़ बदल गई हो, होर्सनेस बढ़ गई हो आवाज़ की, या फिर किसी किसी अवस्था में पुरुषों की आवाज़ महिलाओं की जैसी हो जाती है, ऐसी भी अगर अवस्थाएं हैं तो उसको भी ठीक करने के लिए आप इसकी पल्प का काढ़ा बनाकर गार्गल कीजिए और डिकॉक्शन का सेवन भी कर सकते हैं। तो सभी प्रकार के कंठ, गले, इन सब की समस्या को दूर करता है। लेरिक्स की स्वेलिंग हो उसको ठीक करता है, फेरिंग्स की स्वेलिंग को ठीक करता है, ट्रेकिया में स्वेलिंग हो और इन्फेक्शन हो उसको भी हील करने का कार्य करता है। कई प्रकार से ईयर, नोज़ और थ्रोट इन सब से संबंधित जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने का कार्य करता है। ईयर्स में अगर इन्फेक्शन हो गया है तो इसके छाल को हमें सरसों के तेल में डालकर धीमे धीमे आंच पर पकाना चाहिए। 50 मिलीलीटर सरसों का तेल लेकर 5 ग्राम इसकी छाल डालकर धीमी आंच पर पकाकर तेल को सिद्ध कर लेना चाहिए और उसको छानकर कानों में डालेंगे तो कानों की समस्या भी ठीक हो जाती है। इसके फूल के अंदर कई प्रकार के विटामिन्स, शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने वाले मिनरल्स पाए जाते हैं, आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने का कार्य करते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जानकारी को शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल सुबह साढ़े छः बजे फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।